फ्रेंड, एक भाई का हमारे व्हाट्सएप पे बार बार मैसेज आ रहा है कि जो आहूजा का btz 10000 है, इस एम्पलीफायर को हम पहली बार लिए हैं, तो आप लोग कुछ इसमें जो है हमें सेटिंग बता दीजिए, हम इसके सेटिंग के बारे में नहीं जानते हैं, जैसे इसे कैसे यूज करना चाहिए। सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन उनको हो रहा है वो हो रहा है इसके बैक पैनल सेटिंग में। जैसे वो हमें बोलते हैं कि बैक पैनल में जो फोर ओम और एट ओम है उसमें से सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन सा है वो हम नहीं जानते हैं, और जो इसका स्टीरियो मोनो है उसको कैसे यूज करना है। तो फ्रेंड चलिए, मैंने सोचा कि मेरे पास जो एम्पलीफायर है btz 10000, इसके बारे में ही मैं आपको पूरा डिटेल से बता देता हूँ। जो भाई लोग नए हैं उनको कुछ सीखने को मिल जाएगा, क्योंकि नए भाई लोगों को दिक्कत हो जाता है जो अभी अभी साउंड बिजनेस को स्टार्ट किए हुए हैं। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। देखिए मैं आपको शुरू से अंत तक इसके बारे में जानकारी दे दूंगा कि इसको कैसे यूज करना चाहिए और कितना तक इसका वॉल्यूम खोलना चाहिए ताकि हम लोगों को साउंड क्वालिटी ज़बरदस्त मिले। तो फ्रेंड आप यहाँ देख रहे हैं ये एम्पलीफायर है, ये देखिए ये आहूजा कंपनी का है और मॉडल नंबर btz 10000 जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। फ्रेंड काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर है, ये एम्पलीफायर आपको हर एक डीजे वाले भाई लोगों के पास मिल जाएगा। तो फ्रेंड सबसे पहले हम फ्रंट पैनल की बात करते हैं, ज़्यादा कुछ बात नहीं करेंगे, बस ये सब के बारे में बात करेंगे कि इसको कैसे हमें यूज करना है। तो फ्रेंड सबसे पहले आप लोग यहाँ देख रहे हैं, ये रहा अपना, ये देखिए पावर ऑन ऑफ स्विच। उसके बाद जो है फ्रेंड हम लोग यहाँ आ जाते हैं, ये देखिए ये जॉन ये इधर लिखा हुआ है और इधर लिखा है जॉन बी। तो ये जो जॉन ये है फ्रेंड, इसमें आप यहाँ देख रहे हैं कि तीन वॉल्यूम दिया हुआ है, एक मास्टर वॉल्यूम है और दो नॉब जो है ये, ये बैस और ट्रेबल कंट्रोल करने के लिए है दोनों। तो फ्रेंड जॉन ए और जॉन बी, क्योंकि ये फ्रेंड एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर है तो ये सिंगल जोन का नहीं है, पाँच पाँच सौ वाट का ये दो जोन में बटा हुआ एम्पलीफायर है, तो इसलिए ये दो यहाँ दिया है दोनों को कंट्रोल करने के लिए, पाँच सौ इससे कंट्रोल होगा और पाँच सौ इससे कंट्रोल होगा। तो फ्रेंड आप लोग यहाँ देख रहे हैं सबसे पहले ऊपर में मास्टर वॉल्यूम, और इसके बाद जो है फ्रेंड बैस को कंट्रोल करने के लिए, मोटी आवाज़ को कंट्रोल करने के लिए ये है, पतली आवाज़ को कंट्रोल करने के लिए जो ट्रेबल आप देख रहे हैं। और इधर जो आप देख रहे हैं ये बॉक्स स्पीकर और ड्राइवर यूनिट के लिए। यदि आप इस जोन में बॉक्स चला रहे हैं तो आप इसको बॉक्स की तरफ रखेंगे, और यदि आप इसमें ड्राइवर यूनिट चला रहे हैं, हॉर्न चला रहे हैं, तो आप इसको हॉर्न की तरफ रखेंगे फ्रेंड, जो कि आप यहाँ देख रहे हैं। फ्रेंड ये जो एलईडी आप देख रहे हैं, जैसे जैसे आप इसके वॉल्यूम को बढ़ाएंगे वैसे वैसे जो है ये एलईडी ग्लो करेगा, यहाँ आप देख ही रहे हैं। तो फ्रेंड सेम जो सिस्टम है इसमें भी है, जो इसमें आप अभी देखिए जोन ए में वैसा ही सिस्टम जोन बी में भी है। और इधर आप देख रहे हैं, ये देखिए input selector, friend input selector stereo और मोनो, यदि आप इसे दबा देंगे, ये देखिए मैंने इसे दबा दिया, देखिए यहाँ दबा हुआ का चिन्ह भी है, ये देखिए। तो यदि आप इसे दबा देंगे तो जो है ये जो जोन है फ्रेंड, ये एक ही जोन काम करेगा, यानी कि अलग-अलग इनपुट देना पड़ेगा। और इनपुट कहाँ से देना पड़ेगा चलिए मैं आपको अभी पीछे में दिखाता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप यहाँ आगे इसका समझ लीजिए। तो ये है इनपुट सिलेक्टर स्टीरियो और मोनो के लिए। इसको अभी हम लोग छोड़ देते हैं, हम लोग पीछे जब समझेंगे तब इसको हम अभी समझेंगे। तो फ्रेंड ये रहा जोन ए और जोन बी के लिए। इधर जो आप देख रहे हैं जोन ए और जोन बी के लिए। यदि आप चाहते हैं कि मेरा एम्पलीफायर चालू है लेकिन मेरा जो इसमें कोई काम नहीं है, दो नंबर में कोई काम नहीं है या फिर एक नंबर में कोई काम नहीं है, जो है हमें एक ही जोन चलाना है, तो आप उस जोन को बंद कर सकते हैं यहाँ से। मान लीजिए हमें जोन ए को बंद करना है तो अभी जो हम, हम इसको दबा देंगे, ये देखिए जोन ए बंद हो गया, जोन बी चालू है। और जब हम इसे दबा देंगे तो ये फिर से चालू हो जाएगा। तो दोनों सिस्टम वही है, ये देखिए जोन ए और जोन बी। तो कुछ इस प्रकार का सिस्टम है। अब हम लोग इसको समझेंगे कि ये क्या है, जो सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है नए भाई लोगों के लिए, इसी के बारे में होता है। तो चलिए अभी हम लोग बैक पैनल की ओर जाते हैं और वहाँ से हम लोग समझते हैं कि ये क्या दिया हुआ है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए फ्रेंड। तो फ्रेंड ये रहा एम्पलीफायर का बैक पैनल और आप लोग यहाँ देख रहे हैं बैक पैनल में कुछ इस प्रकार का जो है यहाँ हम लोगों को लीड वगैरह लगाने के लिए मिल जाता है। तो ये देखिए सबसे पहले यहाँ आप देखिए ये है इनपुट। फ्रेंड इनपुट है तो ये है मोनो के लिए, यानी कि फ्रेंड जब आप इसमें इनपुट करेंगे, एक नंबर में इनपुट करेंगे तो दोनों जोन चलेगा, जोन ये भी चलेगा, जोन बी भी चलेगा। और इधर भी है, ये देखिए ये भी है जो कि मोनो में दिया हुआ है। आप इन दोनों में से किसी में भी इनपुट करेंगे, एक ही कोड लगाएंगे, दोनों जोन चलेगा, आपको दो कोड लगाने की ज़रूरत नहीं है। देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है कि कनेक्टेड इन पैरेलल, ये देखिए ये यहाँ लिखा हुआ है। तो फ्रेंड आप दोनों में से किसी में भी लगाएंगे तो दोनों जोन चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और इधर आप देख रहे हैं स्टीरियो म्यूजिक। फ्रेंड आप देखे होंगे मार्केट में आपको इस प्रकार का भी कॉर्ड मिल जाता है जो कि टीवी वगैरह में लगता है और एक तरफ जो है मोबाइल में लगने वाला होता है, तो उससे भी आप इसे चला सकते हैं। बाकी बात ये जो है फ्रेंड, ये देखिए लाइन इन, फ्रेंड इसमें भी आप इनपुट करेंगे तो चलेगा। तो कन्फ्यूजन ये हो जाता है कि यदि हम इसमें इनपुट करें या इस पर इनपुट करें तो अंतर क्या होता है। तो फ्रेंड आप यहाँ देख रहे हैं कि ये जो लाइन इन है, सबसे पहले इसी को आप समझिए, लाइन इन है, यदि आप एक नंबर में लगाते हैं, यदि आप यहाँ एक नंबर में लगाते हैं तो आपको जो है आउटपुट जो मिलेगा एक ही जोन से मिलेगा। यानी कि फ्रेंड आप एक नंबर में लगाएंगे तो ये नहीं है कि दूसरा जोन भी आपका चालू होगा, एक में लगाएंगे तो एक ही चालू होगा और दो में लगाएंगे तो दो चालू होगा। दोनों इस प्रकार से है, अलग-अलग है, यानी कि दोनों जो जोन है अलग-अलग बंट जाएगा। और उसको बांटने के लिए आपको यहाँ जो है आगे में, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फ्रेंड आप यहाँ देख रहे हैं, ये रहा, ये देखिए ये मोनो में अभी है, इसको हम लोग स्टीरियो में करेंगे। ये देखिए दबा देंगे स्टीरियो में चला जाएगा। स्टीरियो में दबा के आप उसमें जब इनपुट करेंगे तो अलग-अलग इनपुट करेंगे तो अलग-अलग चलेगा, या फिर एक में इनपुट करेंगे तो एक चलेगा, दो में इनपुट करेंगे तो दो चलेगा। तो वही है, यहाँ से वो काम करता है स्टीरियो बोला। तो चलिए अभी हम लोग और कुछ समझ लेते हैं।
तो फ्रेंड होता क्या है कि यदि हम लोग इसमें इनपुट करेंगे, यानी कि यदि हमको इस स्टूडियो में चलाना है तो फ्रेंड स्टूडियो में एक और आपको बात समझ लेना कि यदि आप स्टूडियो में चलाएंगे लगा के तो आपका जो आगे का नॉब है, यदि आप इसमें मान लीजिए कोड लगा दिए, अभी इसमें अलग अलग कोड लगा दिए या फिर एक ही कोड लगाएं, जिस जो लगाएंगे इसमें लगाएंगे तो ये चलेगा, इसमें लगाएंगे तो वो चलेगा। तो यदि फ्रेंड आप इसमें लगा दिए कोड और आप चाहेंगे कि यहाँ से हम, ये देखिए आप उसमें कोड लगाए हुए हैं, यानी कि आप स्टीरियो में इसे चला रहे हैं, ये देखिए स्टीरियो में आप यदि आप चला रहे हैं तो आपका जो ये जोन का ये जो है, ये दोनों बेस्ट ट्रेबल, इधर देख रहे हैं आप बेस्ट ट्रेबल, ये काम नहीं करेगा फ्रेंड। बेस्ट ट्रेबल काम नहीं करेगा, आपको मिक्सर से ही कंट्रोल करना पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ ये वॉल्यूम काम करेगा दोनों जोन का। और यदि आप इसे मोनो में चलाते हैं, आप साइड में जो मोनो इनपुट था वहाँ इनपुट करके यदि आप इसे चलाते हैं तो आपका ये जो है आराम से काम करेगा सब, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। आप मिक्सर भी, मिक्सर से भी कंट्रोल कर सकते हैं और यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो अलग-अलग सिस्टम होता है। मोनो में यदि आप इनपुट करते हैं तो आप इसको जो है, जो मेन वॉल्यूम है इसे सेवेंटी तक ही खोल सकते हैं, ज़्यादा खोलने से जो है नॉइज आने लगता है, यानी कि घरघराहट हल्का हल्का आपको सुनाई देने लगेगा, क्योंकि उसका इनपुट जो है वो होता है फ्रेंड वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ होता है। और यदि आप वन वोल्ट यानी कि स्टूडियो में चलाएंगे इसको तो आप इसे एट पॉइंट से प्लस भी खोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा फ्रेंड। तो वही प्रॉब्लम है कि यदि आप स्टीरियो में इनपुट करते हैं तो आप इसको आठ से ज़्यादा खोल सकते हैं, लेकिन ये जो दोनों है ये काम नहीं करेगा। और यदि आप मोनो में इनपुट करते हैं तो आप इसे जो देख रहे हैं ये सात तक ही खोलें तो अच्छा रहेगा, ये दोनों भी काम करेगा। तो मेन अंतर जो होता है यही होता है, अलग-अलग जोन जो है अलग-अलग हिसाब से काम करता है। तो फ्रेंड आप यहाँ देख रहे हैं, एक बार इधर से भी आप समझ लीजिए, यदि आप इसमें लगाइएगा तो आपका जो आगे का मेन वॉल्यूम है उसके साथ साथ जो दोनों बेस और ट्रेबल का नोब है वो भी काम करेगा, आपका फ्रीक्वेंसी भी वहाँ से कंट्रोल हो जाएगा। और यदि आप इसमें लगाएंगे तो आपका फ्रीक्वेंसी जो है वो कंट्रोल नहीं होगा, वहाँ से आपको मिक्सर से ही कंट्रोल करना पड़ेगा। और ये जो है फ्रेंड आप इसमें जो है लगा के आठ तक वॉल्यूम खोल सकते हैं और इसमें लगा के आप सात से नीचे ही रखिए तो अच्छा होगा। तो फ्रेंड अलग-अलग जो है इनपुट है। तो अब समस्या ये होता है कि बहुत भाई लोग पूछते हैं कि यदि हम इसमें लगा के सात तक ही वॉल्यूम खोलें और उसमें लगा के आठ तक नौ तक खोल दें तो क्या दोनों में अंतर हो जाएगा? नहीं भाई, ये जो है ज़्यादा इनपुट लेता है और सात तक ये आपको उतना साउंड दे देगा निकाल के। और इधर आप देख रहे हैं लाइन आउट के लिए दिया हुआ है, यदि आप इस एम्पलीफायर से दूसरे एम्पलीफायर को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं फ्रेंड। फ्रेंड इधर आप देख रहे हैं छत्तीस वोल्ट डीसी, ये जो है बैटरी से चलने वाला भी बना दिया, लेकिन बैटरी से तो आजकल कोई चलाता नहीं है, आपको इसमें छत्तीस वोल्ट डीसी देना पड़ेगा। और इधर रहा हॉर्न के लिए, आप देख रहे हैं कॉमन सत्तर वोल्ट सौ वोल्ट, ये देखिए हॉर्न के लिए है, दोनों जोन के लिए अलग अलग। और ये नीचे में आप जो देख रहे हैं फ्रेंड, ये है जोन ए और जोन बी के लिए।
बॉक्स को कनेक्ट करने के लिए। तो फ्रेंड बहुत भाई लोग पूछते हैं कि फोर ओम में ज़्यादा पावर मिलता है या फिर एट ओम में मिलता है। सेम है, इसमें वैसा नहीं है कि फोर ओम में ये पाँच सौ वाट यानी कि फोर ओम में हज़ार वाट दे रहा है और एट ओम में पाँच सौ वाट देगा, वैसा नहीं है। बस आपको स्पीकर मैच करना है अपने हिसाब से, ये दोनों में सेम ही पावर देता है फ्रेंड।